नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका जन की बात में। Jan Ki Baat में आज बात करेंगे वैक्सीनेशन को लेकर। जी हाँ, देश में इस वक्त 18 से 44 साल के जो लोग हैं उन सभी का वैक्सीनेशन चल रहा है। हालांकि जब इसकी शुरुआत होने वाली थी तो बड़े जोर शोर से ये आवाज़ उठाई जा रही थी कि इस महाअभियान में हम वैक्सीनेशन की जो प्रक्रिया है उसे पूरा कर लेंगे और देश के जितने भी 18 से 44 साल की उम्र के जो लोग हैं उन सभी को वैक्सीनेशन की दौर से वो गुजर जाएंगे और वैक्सीन उन्हें उपलब्ध होगी, वैक्सीन उन्हें लग जाएगी। लेकिन आज की तस्वीर इससे अलग है। आज की तस्वीर ऐसी है कि कई जगहों में, चाहे वो दिल्ली की मैं बात करूं, चाहे यूपी की बात करूं या अलग जगहों की बात करूं या दूसरे राज्यों की बात करूं, वहां से ऐसी तस्वीरें आ रही हैं कि लोग घंटों, दो घंटे, तीन घंटे, पाँच घंटे, कोई तो ऐसे भी हैं जो आठ आठ घंटे से खड़े हुए हैं लाइन में। कईयों के रजिस्ट्रेशन हो रखे हैं, कईयों को स्लॉट भी मिल गए हैं, उसके बाद भी वो उनके घर वापसी हो जाती है। पहले तो दो तीन घंटे खड़े रहो लाइन में, उसके बाद उन्हें वैक्सीन नहीं लग पाती है। ऐसे में लोगों की नाराजगी जो है वो सोशल मीडिया पर साफ तौर पर नजर आ रही है, यानी इसे जो सिस्टम है उसकी पोल खुलती हुई नजर आ रही है। शुरुआत कर दी वैक्सीनेशन की महाअभियान की, लेकिन जब वैक्सीन थी ही नहीं या इस तरह से लोग परेशान होते तो आखिर क्यों इस प्रोसेस को शुरू किया गया? सोशल डिस्टेंसिंग की बात लगातार हो रही है, लेकिन अगर मैं नोएडा या गाजियाबाद या दिल्ली की बात करूं, यहाँ पर वैक्सीनेशन सेंटर पर सोशल डिस्टेंसिंग दिखाई नहीं दे रहा है। वो वैक्सीनेशन जिसलिए लगाया जा रहा है, वैक्सीनेशन जिसलिए हो रहा है कि कोरोना संक्रमण को कम किया जा सके, वो संक्रमण तो वहां से बढ़ता हुआ और ज्यादा नजर आ रहा है। इसके अलावा और भी तस्वीरें हैं, उन पर भी बात करेंगे। फिलहाल वैक्सीनेशन पर बात करना जरूरी है। देखिए, आज फिर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और कहते हैं कि केंद्र की तरफ से हमें तीन लाख जो वैक्सीन है वो मिलनी चाहिए हर दूसरे दिन, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वैक्सीन लग सके, लेकिन वैक्सीन उन्हें उपलब्ध नहीं हो पा रही है। देखिए, अरविंद केजरीवाल हर रोज़ कुछ अलग बयान देते हैं, उनके बयान हर रोज़ बदले हुए होते हैं। ऐसे में देश की जनता या दिल्ली की जनता की मैं बात करूं तो वो समझ नहीं पा रही है कि आखिर अरविंद केजरीवाल चाहते क्या हैं। क्या सिर्फ केंद्र पर ठीकरा फोड़ना सही है? ऑक्सीजन को लेकर तो, बेड को लेकर तो, वैक्सीनेशन को लेकर तो। ऐसे में दिल्ली के लोगों की नाराजगी जो है वो साफ जाहिर हो रही है। लोग घंटों खड़े हैं, लोगों को वैक्सीन नहीं मिल पा रही है। अब लोग ये सोच रहे हैं कि हम अपनी वैक्सीन कब लगेगी हमें, क्योंकि संक्रमण बहुत तेज़ी के साथ बढ़ता जा रहा है और लोग आज इसलिए बहुत ज़्यादा परेशान हैं क्योंकि आज सुबह से ही तीसरी लहर को लेकर बहुत ज़्यादा चर्चाएं हैं सोशल मीडिया पर, टीवी चैनल्स पर। क्योंकि अगर अमेरिका की बात की जाए या स्पेन की बात की जाए तो यहाँ पर तीसरी लहर हो चुकी है।
2020 में जब भारत में भी कोरोना संक्रमण तेजी से पैर पसार रहा था मार्च महीने में, ऐसे में अमेरिका और स्पेन में भी ये खतरा, इटली में भी ये खतरा जो है वो बढ़ा था। हालांकि उस, उसके बाद फिर वहां पर मामले जो हैं और ज़्यादा कुछ गैप के बाद, कुछ महीनों के गैप के बाद आगे बढ़ते रहे। भारत में क्या हुआ, भारत में मार्च अप्रैल में लॉकडाउन लगा दिया गया। उसके बाद जो मामले हैं, जो संक्रमण तेज से बढ़ रहा था, उस पर कहीं ना कहीं ब्रेक लग गई और अब जो है मामले कम हो गए थे। लेकिन नवंबर में फिर मामले बढ़ने शुरू हुए भारत में और तब ये स्थिति चिंताजनक नहीं थी, लेकिन अब दूसरी लहर भारत में आ चुकी है। तीसरी लहर को लेकर लगातार चर्चाएं हो रही हैं कि जब तीसरी लहर आएगी तो भारत का क्या हाल होगा, क्योंकि दूसरी लहर में ही स्थिति बेहद भयावह है। चिताएं जल रही हैं, शव जो हैं वो नदियों में बहते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि ऐसा कहा जा रहा है कि शमशान घाटों में जलाने के लिए जगह नहीं है शव को, दूसरा कब्रिस्तानों में दफनाने के लिए जगह नहीं है शव को, तो ऐसे में नदी में प्रवाह कर रहे हैं लोग, प्रवाह करके अंतिम संस्कार कर रहे हैं। लेकिन गंगा नदी या यमुना नदी, यमुना पहले से ही दूषित है, अगर इंडस्ट्रियल एरिया के आसपास यमुना बहती है तो वो पूरी तरह से दूषित है। गंगा की बात की जाए तो गंगा को स्वच्छ रखने के लिए बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बनाए गए हैं। ऐसे में अगर शव इस तरह से गंगा नदी में बहाए जाएंगे तो पानी भी दूषित होगा और जो पानी, अ, लोगों तक पहुंचता है उससे कहीं ना कहीं संक्रमण बहुत ज़्यादा फैलेगा। अगर कुछ जानवर भी उस पानी को पिएंगे तो वो भी दूषित हो सकते हैं। ऐसे में लोगों से लगातार अपील की जा रही है कि ऐसा ना करें। प्रशासन पूरी तरह से नज़र बनाए हुआ है, लेकिन ये कहीं ना कहीं डर का माहौल ज़रूर है, चाहे वो बिहार हो चाहे यूपी में हो। दो जगह से तस्वीर ऐसी सामने आई है जो कि भयावह है। इसके अलावा आज बात मैं एक और तस्वीर की करूंगी, हालांकि ये कल का मामला है और लेकिन आज बात करना ज़रूरी है। बदायूं से तस्वीर सामने आई है जहां पर मुस्लिम धर्मगुरु का निधन हो गया, आकस्मिक निधन हुआ और उसके बाद जो भीड़ है उनके जनाजे में वो करीब 15 या 20 हजार लोग बताए जा रहे हैं। सोचिए, जहां दो लोगों को 6 फीट की दूरी का ध्यान रखना है, वहां एक जगह पर 15,000 लोगों की भीड़ अगर निकलती है तो संक्रमण कहां-कहां फैलेगा, कैसे फैलेगा, कितनी तेजी के साथ फैलेगा, इसे सोचकर भी कहीं ना कहीं डर सा लग रहा है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल कि पुलिस प्रशासन क्या कर रहा था, इजाजत किसने दी? क्योंकि सिर्फ अगर आप किसी अंतिम संस्कार में शामिल हो रहे हैं तो 20 लोग शामिल हो सकते हैं, शादी में शामिल हो रहे हैं उत्तर प्रदेश में तो 50 लोग शामिल हो सकते हैं। लेकिन पुलिस बौनी साबित क्यों हुई? पुलिस क्यों मूक दर्शक बनी रही? क्यों वहां से लोगों को नहीं हटाया गया? हर कोई होल्ड कर रहा था कि वो जनाजे को कंधा देना चाहता है, क्यों, आखिर क्यों? क्या लोगों में डर नहीं है कोरोना का, या फिर ये सारी चीजें जान से ज्यादा बढ़कर हैं? देखिए, हर कोई अपने धर्म का सम्मान करता है, हर कोई ये चाहता है कि अगर उनके धर्म का कोई धर्मगुरु है जिसका आकस्मिक निधन हुआ है तो पूरी संवेदनाएं, पूरा जो मैं कहूँ कि एक इज्जत जो है पूरी तरह से उन्हें दी जाती है, सम्मान दिया जाता है। लेकिन इस पेंडेमिक टाइम में इस तरह से इकट्ठा होना कहीं ना कहीं गलत साबित हो रहा है, क्योंकि इससे पहले गुजरात से भी एक यात्रा निकली थी जिसे हम कलश यात्रा का जिक्र किया गया था, वो भी कहीं ना कहीं गलत है क्योंकि उसमें भी हजारों लोग शामिल हुए थे। तो ये दो तस्वीरें लगातार इस पर बात करनी जरूरी है क्योंकि ये लोगों को डरा रही है। इसके अलावा आज जो सबसे ज्यादा बात सामने आई है वो है दिल्ली की। दिल्ली में मामले कम हुए हैं, बीते 24 घंटे में 12,000 कुछ मामले सामने आए हैं। कुछ दिन पहले अगर मैं देखूं तो आप देखेंगे मामले 30,000 तक पहुंच रहे थे दिल्ली में और मौत का आंकड़ा भी लगातार बढ़ रहा था, लेकिन आज मामले कम आए हैं तो कहीं ना कहीं राहत की बात है, लेकिन मृत्यु दर में जो है वो कमी नहीं आ रही है। दिल्ली वालों ने राहत की सांस तो ली है। दिल्ली में लॉकडाउन लगा हुआ है, तीसरा हफ्ता चल रहा है और ये जो लॉकडाउन है वो लगातार कड़ी दर कड़ी बढ़ाया जा रहा है, लेकिन इस लॉकडाउन का असर भी कम पड़ता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि दिल्ली सरकार तो कह रही है कि लॉकडाउन का असर है इसलिए मामले कम आए हैं, लेकिन अगर कुछ इलाकों में आप जाकर देखेंगे तो आपको लगेगा नहीं कि लॉकडाउन लगा हुआ है या कोरोना कर्फ्यू लगा हुआ है, आपको लगेगा कि ये तो सामान्य दिनों की तरह ही लोग, लोगों की आवाजाही है। कुछ लोग ऐसा भी कह रहे हैं कि अभी आ, जो त्योहार है वो नज़दीक है, क्योंकि ईद का त्योहार सर पर है, इस वजह से हल्की लोगों को छूट दी हुई है ताकि लोग खरीदारी कर सकें और तुरंत खरीदारी करके घर जा सकें और जो रोज़ की ज़रूरतों का सामान है वो ले सकें। लेकिन लोगों को ये समझना होगा, देखिए त्योहार की मैं बात करूं, चाहे वो होली हो, ईद हो, दिवाली हो, दशहरा हो, हर साल आएंगे, लेकिन जान उससे ज़्यादा कीमती है। जान इसलिए कीमती है क्योंकि एक बार जान चली गई तो वापस नहीं आती है। त्योहार तो अगर निकल जाएगा तो दोबारा आ जाएगा। इसलिए आप सभी लोगों से लगातार ये अपील हम कर रहे हैं और सोशल मीडिया पर भी लोग अपील करते हैं कि आप सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखें। आपको कोई भी ज़रूरी सामान लेना है, आपको ख़रीदारी करनी है, आप एक दिन जाइए, लेकर आइए। रोज़ रोज़ बाज़ारों के लिए निकलना एक हद तक सही नहीं है। बात अगर फल और सब्जी की हो तो आप एक दिन खरीद कर दो दिन तक या तीन दिन तक आपको स्टोर करके रख सकते हैं, उसे संभाल कर रख सकते हैं, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बात अगर दूसरी चीज़ों की है, राशन की, तो राशन को आप काफ़ी दिन तक स्टोर कर सकते हैं। बात अगर ईद पर नए कपड़े पहनने की या इसके अलावा और ज़रूरी सामान लेने की है तो आप ऑनलाइन, हालांकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो शहरी इलाकों में रहते हैं वो ऑनलाइन विकल्प अपना रहे हैं, लेकिन जो लोग ऑनलाइन नहीं खरीद सकते वो लोग जा रहे हैं बाज़ारों में, किसी तरह से ढूंढ कर कुछ ना कुछ ज़रूर लेकर आ रहे हैं। लेकिन रोज़ मत निकलिए, एक दिन जाइए, आसानी से आप ख़रीदारी करिए और वापस आ जाइए, क्योंकि कुछ इलाकों में उतनी सख्ताई नहीं है, बहुत सारे इलाकों में है, तो वहाँ पर जहाँ सख्ताई नहीं है हमें खुद से ही सख्ताई दिखानी है, क्योंकि कोरोना संक्रमण जो है वो आप पर ही अटैक करेगा, आपको ही अपनों से दूर करेगा। इसमें किसी का, किसी और का कुछ नहीं जाएगा। देश के हालात और ज़्यादा बदतर होते हुए नजर आएंगे। इसलिए देश को हमें बचाना है। हम खुद को बचाएंगे तो हम दूसरों को बचाएंगे, और जब दूसरा किसी तीसरे को बचाएगा तो ऐसे हम पूरी करके एक चेन बना लेंगे और हम पूरे देश को ऐसे बचा सकते हैं। उम्मीद है कि जैसे जैसे समय बीत रहा है वैसे वैसे संक्रमण कम हो रहा है, मामले कम आए, क्योंकि बीते दो दिन की मैं बात करूं तो चार लाख से मामले कम आए हैं, उससे पहले चार लाख से ज़्यादा मामले सामने आ रहे थे। तो ये एक अच्छी बात है, लेकिन अभी से ही हम बिना मास्क लगाकर अगर घूमें, दो गज की दूरी का पालन ना करें तो संक्रमण खत्म नहीं होगा, संक्रमण ये लगातार बढ़ता हुआ नजर आएगा। इम्यूनिटी को बढ़ाएं, ज़रूर बढ़ाएं। और इसके अलावा एक और जो लोग कोविड पॉजिटिव हैं और अपना इलाज करा रहे हैं और काफ़ी समय से आईसीयू में हैं, उनको एक बीमारी देखने के लिए मिल रही है। इस पर हमने बात भी की है, ब्लैक फंगस करके, जो कि आंखों पर बहुत ज़्यादा असर दे रहा है। आंखों के नीचे लाल निशान हो जाते हैं, नाक के पास लाल निशान हो जाते हैं, या गले के नीचे या कान के पास लाल निशान हो जाते हैं। तो ये ब्लैक फंगस हो सकता है। अगर आपको ऐसी कोई समस्या होती है, आप तुरंत डॉक्टर से मिलें और डॉक्टर को बताएं कि ऐसी समस्या होने और इसे बढ़ने ना दें, क्योंकि अगर ये बढ़ेगा तो ऐसी स्थिति भी आ गई है, ऐसे भी मामले आए हैं जहां पर डॉक्टर को आंख तक निकालनी पड़ी है। आंखों पर सबसे ज़्यादा इफेक्ट ये करता है, बुरी तरह से इफेक्ट करता है, इसलिए इससे बचना बेहद ज़रूरी है। फिलहाल गुजरात और महाराष्ट्र से ये मामले सामने आए हैं, उत्तर भारत में अभी ऐसे मामले सामने नहीं आए हैं। उम्मीद है कि वहीं से वहीं ये चीज़ें कंट्रोल हो जाएंगी ताकि पूरे देश में ना फैले, क्योंकि अगर ये बीमारी ब्लैक फंगस भी अगर फैल गया तो स्थिति और ज़्यादा भयावह हो सकती है और ज़्यादा दर्दनाक हो सकती है। तीसरी लहर के लिए सरकार कह रही है कि हम तैयारी कर रहे हैं कि हम तीसरी लहर के लिए पूरी तरह से तैयार रहें, लोगों को ऐसी सिचुएशन का दोबारा से सामना करना ना पड़े। लेकिन अगर दूसरी लहर में ये हाल है, तीसरी लहर सोचे कुछ भी हो सकता है। अभी पिछले साल हमने देखा था कि लोगों को लॉस ऑफ स्मेल हो गया है, लोगों को फीवर इतना ज़्यादा नहीं आ रहा था, लेकिन बॉडी में थकावट हो रही थी, कोरोना संक्रमित भी हो रहे थे लोग, लेकिन ठीक भी हो रहे थे, बहुत मात्रा ऐसी थी कि ठीक होने की थी, और लोग जो मृत्यु दर था वो भी कहीं ना कहीं कम था। लेकिन 2021 में ऐसा हो रहा है कि 2021 का दृश्य बेहद अलग है 2020 से। 2020 में ऐसे भयानक दृश्य हमने नहीं देखे थे। हालांकि 2020 में हमने ये ज़रूर देखा था कि लोग भूख से तड़प रहे हैं, पैदल चल रहे हैं, मीलों अपने घर जा रहे हैं। जी हाँ, मैं मजदूरों और श्रमिकों की बात कर रही हूँ जो अपने शहर जा रहे थे, क्योंकि यहाँ पर लॉकडाउन लग गया था, पूरे संपूर्ण लॉकडाउन देश में, तो बड़े-बड़े शहरों में जो लोग थे, जो मजदूर थे, वो अपने कस्बों और गांवों की तरफ रुख कर रहे थे। ऐसे में तस्वीरें बहुत अच्छी आई थी, कुछ इंसानियत से जुड़ी हुई आई थी, कुछ मानवता को दिखाने वाली आई थी, कुछ शर्मसार कर देने वाली आई, आई थी। लेकिन आज की तस्वीरें बिल्कुल अलग हैं। 2021 में चारों तरफ शमशान घाट में चिताएं जल रही हैं, हाहाकार मचा हुआ है, ऑक्सीजन की किल्लत इतनी ज़्यादा हो गई है कि ऑक्सीजन कंटेनर जो हैं वो लगातार सप्लाई करवाए जा रहे हैं, विदेशों से मदद तक मांगनी पड़ रही है। आप सोचिए, अगर क्योंकि एक नीति अपनाई गई थी, हालांकि ये नीति बीजेपी सरकार की नहीं थी, ये यूपीए की थी, वहां से एक अप-, नीति अपनाई गई थी कि हम विदेशों से मदद नहीं लेंगे, लेकिन अब ऐसा माहौल आ गया है, ऐसी स्थिति आ गई है कि हमें विदेशों से मदद लेनी पड़ी, हमें इस नीति को तोड़ना पड़ा, क्योंकि हमें ज़रूरत थी ऑक्सीजन की, हमें ज़रूरत है कच्चे माल की, ताकि हम वैक्सीन और ज़्यादा बना पाए। तो ऐसी सिचुएशन ना आए कि तीसरी लहर में हमें किसी और चीज़ की ज़रूरत पड़े। ये कहा जा रहा है, एक्सपर्ट से कह रहे हैं कि तीसरी लहर में बच्चों पे इफेक्ट पड़ सकता है, तो अभी से ही बच्चों का इम्यूनिटी सिस्टम अच्छा रखिए, बच्चों को दूर रखिए। अगर आपको लग रहा है कि आपको हल्का फीवर है, आप घर में आइसोलेट हैं, तो बच्चों को अपने से बेहद दूर रखें, क्योंकि बच्चों की इम्यूनिटी उतनी ज़्यादा मजबूत नहीं होती है, वो उन इतनी ताकत नहीं होती कि वो, अ, संक्रमण को झेल सकें या किसी वायरल को या वायरस को झेल सकें। इसलिए अभी से ही उनकी इम्यूनिटी अच्छी रखिए, ताकि अगर तीसरी लहर में ऐसा स-, माना जाता है, एक्सपर्ट जो कह रहे हैं, अगर वो सही होता है तो आपके बच्चे जो हैं वो सुरक्षित रहें, अभी से ही मजबूत बने रहें, ताकि उन पर इसका गलत इफेक्ट संक्रमण का ना पड़े। बार-बार हाथ धोइए, मास्क ज़रूर पहनिए, जो दो गज की दूरी है उसका पालन ज़रूर करिए, और जो सोशल मीडिया पर वीडियोस वायरल हो रही हैं भीड़ की, उसको ज़्यादा मत फैलाएं, क्योंकि इससे कहीं ना कहीं नेगेटिविटीज आती है। लोगों को सिर्फ और सिर्फ अभी फ़िलहाल पॉजिटिव होने की ज़रूरत है। आप पॉजिटिव होंगे, कोविड पॉजिटिव नहीं, अपने मन को पॉजिटिव करना है, अपनी सोच को पॉजिटिव करना है, और पॉजिटिव हम रहेंगे तभी हम अच्छा सोच सकते हैं। अच्छा खाएं, अच्छा पिएं, हाथों को धोएं, यही सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो Jan Ki Baat में इतना ही, क्योंकि आप लोगों की बात करनी थी और आप लोगों से सीधा बात करनी थी, इसलिए आज बहुत ही कैजुअल तरीके से मैंने आप लोगों से बात की है। कल फिर, अ, किसी बड़े मुद्दे के साथ लौटेंगे Jan Ki Baat में। अभी के लिए इतना ही।